पिछले कुछ महीनों से नरम रहने के बाद खाद्य तेलों का घरेलू बाजार भाव एक बार फिर तेज होने लगा है, जिससे आम उपभोक्ताओं की कठिनाई एवं सरकार की चिंता बढ़ गई है। इसे देखते हुए केंद्र सरकार ने Solvent Extractors Association of India C से खाद्य तेलों का दाम घटाने के लिए कहा और एसोसिएशन ने अपने सदस्य से कीमतों में कटौती करने की अपील की है। एसोसिएशन के अध्यक्ष का कहना है कि थोक मूल्य की तुलना में खाद्य तेलों का खुदरा बाजार भाव 20 से 25 प्रतिशत ऊंचा रहता है, जो सही भी है क्योंकि खुदरा रिटेल मूल्य में परिवहन खर्च एवं मार्जिन आदि शामिल रहते हैं। हाल के दिनों में परिवहन खर्च बढ़ा है और विदेशों से आयात की लागत बढ़ी है, जिससे खाद्य तेलों का दाम कुछ ऊंचा हुआ है। पिछले एक माह के दौरान सभी खाद्य तेलों के वैश्विक बाजार मूल्य में 20 से 40 डॉलर प्रति टन का इजाफा हो गया। लाल सागर क्षेत्र में संकट उत्पन्न होने के बाद रूस, यूक्रेन एवं रोमानिया आदि यूरोपीय देशों से सूरजमुखी तेल का आयात अब लंबे मार्ग से हो रहा है, जिसमें समय और परिवहन खर्च अधिक लग रहा है। सूरजमुखी तेल का आयात खर्च पहले भारतीय बंदरगाहों पर 900 डॉलर प्रति टन से भी कम बैठ रहा था, जो अब बढ़कर 930 से 950 डॉलर प्रति टन पर पहुंच गया है। इसी तरह अल नीनो के प्रकोप से दक्षिण पूर्व एशिया के देशों में पाम तेल का उत्पादन प्रभावित हो रहा है, जिससे इसकी कीमतों में भी तेजी आने लगी है। सी के अध्यक्ष के अनुसार वैश्विक घटनाक्रम को देखते हुए खाद्य तेलों के दाम में तीन से चार रुपये प्रति किलो से ज्यादा की कटौती करने की गुंजाइश नहीं दिखाई पड़ रही है। crude खाद्य तेलों का आयात करके उसकी रिफाइनिंग की जाती है और तब उसे बाजार में उतारा जाता है। इस बीच खाद्य तेलों के आयात में भी कमी आई है, जिससे इसका स्टॉक 35 लाख टन से घटकर 25 से 27 लाख टन के बीच रह गया है। चालू मार्केटिंग सीजन के शुरुआती दो महीनों नवंबर एवं दिसंबर 2023 के दौरान खाद्य तेलों का आयात कम हुआ है। सी के अध्यक्ष का कहना है कि इस बार देश में sarson का शानदार उत्पादन हो सकता है और जब इसके नए माल की जोरदार आवक शुरू होगी तब खाद्य तेलों और खासकर sarson तेल के दाम पर दबाव कुछ बढ़ सकता है। Bureau report, Market Times TV.